सब्सक्राइब करें अवदनामा न्यूज सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करें फिर राइट साइड में बने बेल पर भी क्लिक करें ताकि आपको हमारे वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे मुस्लिम समुदाय आज शबे बरात का पर्व मना रहा है इस दिन खाम तोर पर सुबह से ही मस्जिदों और कबरिस्तानों में जो चहल पहल सजावट और भीड़ भार देखनों को मिलती है वे इस बार पूरी तरह से गायब है गोरगपुर में कोरोना संगट का साया शबे बारात पर पूरी तरह से हावी है जिसकी वज़े से यहां सन्नाटा पसरा है और खामोशी चाही हुई है देश व्यापी लॉकडाउन के करण गोरगपुर में शबे बारात परव के मद्दे नजर मुस्लिम संबदाय में पूरी तरह से खामोशी है मस्जिदों कबरिस्तानों में सन्नाटा पसरा हुआ है तमाम मुस्लिम धर्म गुरूओं के आवाहन पर गोरगपुर में भी मुस्लिम संबदाय द्वारा घरों में रहकर शबे बारात का परव मनाए जाएगा शेहर के तमाम कबरिस्तान के तरवाजों पर नोटिस चस्पा कर दी गई है कि आप अपने घरों में ही रहकर धार्मी क्रिया करम करें गुरकनाति स्थित कबरिस्तान में कबरों की देखभाल करने वाले परवेज अहमद ने बताय कि उन्होंने अपने पूरी जिंदगी में शबे वारात के मौक्या पर ऐसा सन्नाटा कभी नहीं देखा आज शुबरात का दिन आज सन्नाटा रहने नहीं चाहिए मगर अब बीमारी के ले करके ऐसा हो रहा है क्या किया जाए कभी आपने इसा देखा था कभी नहीं आपकी उमर कितनी है हमारी उमर 69 साल तो क्या यह 69 साल पहली बार हुआ पहली बार है सन्नाटा हां जी